देख गगन में श्याम घन घटा, विधुर यक्ष का मन जब उचटा, चित्रकूट के सुभग शिखर पर उस बेचारे ने भेजा था, जिनके ही द्वारा संदेशा, उन पुष्करावर्त मेघों का साथी बनकर उड़ने वाले। उन पुष्करावर्त मेघों का साथी बनकर उड़ने वाले, कालिदास सच सच बतलाना, पर पीड़ा से पूर पूर हो, थक थक कर और चूर चूर हो, अमल धवल गिर के शिखरों पर प्रियवर, तुम कब तक सोए थे, रोया यक्ष की तुम रोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, कालिदास सच सच बतलाना। ये सुप्रसिद्ध पंक्तियाँ हैं। प्रगतिशील विचारधारा के सशक्त हस्ताक्षर बाबा नागार्जुन की, जिनका बचपन का नाम वैद्यनाथ मिश्र था और जिन्होंने हिंदी में नागार्जुन नाम से साहित्य सृजन किया है और मैथिल में उन्होंने यात्री नाम से साहित्य सर्जना की है। बाबा नागार्जुन का जन्म 30 जून 1911 को बिहार राज्य के मधुबनी के सतलखा गाँव में माता उमा देवी की कुक्ष से हुआ। इनके पिता गोकुल मिश्र खेतिहर किसान। बाबा नागार्जुन खेतिहर किसान परिवार में ही पले बढ़े, वही उनको परिवेश मिला। और इनकी शिक्षा का जो शुभारंभ है वो मैथिली से होता है। इन्होंने अपनी पढ़ाई मैथिली से शुरू की और शेष इन्होंने घर में ही रहकर स्वाध्याय से ज्ञान अर्जन किया। इनका विवाह 1941 में अपराजिता जी के साथ हुआ और इन्होंने श्रीलंका में बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। बाबा नागार्जुन संस्कृत, बंगला, हिंदी और मैथिली के अद्भुत विद्वान थे। वे बहुआयामी रचनाकार के रूप में जाने जाते हैं। उनकी रचनाएँ जो हैं, जैसे काव्य संकलन युगधारा, प्यासी पथराई आँखें, सतरंगे पंखों वाली, तालाब की मछलियाँ, रत्नगर्भ अपने खेत में, इस तरह से इनका जो है काव्य संकलन है। इन्होंने एक खंड काव्य की भी सर्जना की है, जिसे भस्मांकुर नाम से जाना जाता है, जो बहुत ही प्रसिद्ध कृति है। और इन्होंने उपन्यास में जो सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं, रत्नाथ की चाची, बलचनमा, नई पौध और कुंभी पाक, उग्रतारा, ये बाबा नागार्जुन के उपन्यास हैं। इन्होंने मैथिली में चित्रा, पत्रहीन नग्न गाछ कविता संग्रह दिया और उपन्यास में पारो नवतुरिया और पत्रहीन नग्न काछ में इन्हें साहित्य अकादमी सम्मान से नवाजा गया। बाबा नागार्जुन को अनेक अलंकरणों से अलंकृत किया गया। जैसे उन्नीस सौ उनहत्तर में इन्हें साहित्य अकादमी सम्मान से सम्मानित किया गया। भारत भारती सम्मान, राजेंद्र शिखर सम्मान, राहुल सांकृत्यायन सम्मान और अनेक अलंकरणों से अलंकृत हुए बाबा नागार्जुन। संस्कृत और बंगला के ग्रंथों का अनुवाद भी इनका जो है बड़े सम्मान के साथ पढ़ा और देखा जाता है। यह दिव्य विभूति 5 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को इस धराधाम को छोड़कर स्वर्ग सिधार गई। इनके जाने से हिंदी संसार में अंधेरा छा गया। बाबा नागार्जुन के साहित्य में जन भावनाओं की अभिव्यक्ति, देश प्रेम, श्रमिकों के प्रति सहानुभूति, संवेदनशीलता, प्रकृति चित्रण और व्यंग्य की प्रधानता है। बाबा नागार्जुन जीवन, धरती, जनता था श्रम के गीत गाने वाले जन कवि रहे हैं। इनकी भाषा अत्यंत सहज, सरल, बोधगम्य है। भाषा में इन्होंने शुद्ध खड़ी बोली का प्रयोग किया है। अरबी और फारसी के शब्दों का भी उसमें समावेश है। अलंकारों का स्वाभाविक प्रयोग है। अब आइए पढ़ते हैं नागार्जुन की रचना बादल को घिरते देखा है। यह रचना उन्नीस सौ अड़तीस में युगधारा काव्य संकलन में प्रकाशित हुई है। उसी से लिया गया है, बादल को घिरते देखा है। काव्य पाठ कर लें। अमल धवल गिर के शिखरों पर, अमल धवल गिर के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है। छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। इसमें शब्दार्थ देख लें। अमल का अर्थ होगा निर्मल, साफ सुथरा, बिन मल रहित निर्मल। धवल स्वच्छ उज्जवल, गिर माने पर्वत, शिखरों चोटियों पर बादल को घिरते देखा है। छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को, तुहिन माने ओश, बादल को घिरते देखा है। कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। इसमें प्रकृति के अनुपम सौंदर्य का वर्णन और वर्षा के आगमन का चित्रांकन है। कवि नागार्जुन कहते हैं कि मैंने अमल धवल गिर के शिखरों पर, मैंने निर्मल श्वेत पर्वत की चोटियों पर बादल को घिरते देखा है। हमने बादल को घिरते हुए देखा है। आगे कवि कहता है कि छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को गिरते देखा है। उन बादलों से गिरने वाले मोती की बूंदों के समान ओस कणों को मानसरोवर तालाब में खिले हुए स्वर्णिम कमल पर गिरते हुए देखा है, बादल को गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। इस पद्यांश में अनुप्रास और उत्प्रेक्षा अलंकार की छटा दर्शनीय है। अनुप्रास कहाँ पर होता है, जैसा कि आप जानते भी हैं, आपने पढ़ा भी होगा कि वर्णों की आवृत्ति को अनुप्रास कहते हैं। वही वर्ण जब बार-बार आते हैं तो वहाँ अनुप्रास होता है।
और उत्प्रेक्षा उत्प्रेक्षा का अर्थ है संभावना या कल्पना। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना या कल्पना की जाए, वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अब आपने देखा है कि एक विशेष प्रयोग नागार्जुन ने किया है, कमल को स्वर्णिम क्यों कहा है? वास्तव में सूर्योदय के समय आकाश की लालिमा और सूर्य की सुनहरी किरणें कमल के फूलों पर पड़ती हैं, जिससे कमल स्वर्णिम आभा से युक्त दिखाई देते हैं। इस पद में माधुर्य है और लयात्मकता का गुण विद्यमान है। आगे कवि कहता है कि छोटी बड़ी कई झीलें हैं, छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की उमस से व्याकुल तिक्त मधुर विषतंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। अब यहाँ प्रकृति का सूक्ष्म चित्र आपको दिखाई देगा। शब्दार्थ देख लें। श्यामल कृष्ण वर्ण, नील सलिल, जहाँ जल अधिक इकट्ठा हो जाता है वहाँ काला और नीला दिखाई देने लगता है। तो नील सलिल, नीले रंग का पानी, काले रंग का पानी। विषतंतु, कीड़े मकोड़े, विषतंतु का अर्थ है कीड़े मकोड़े, तिरते हुए तैरते हुए। छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की उमस से व्याकुल तिक्त मधुर विस्तंत खोजते हंसों को तिरते देखा है। धवल हिमगिरि पर कई छोटी बड़ी झीलें बनी हुई हैं। उन झीलों के नीले काले जल में पावस की उमस से व्याकुल जब वर्षा होती है तो उमस बढ़ जाती है, तो जो पक्षी हैं वो व्याकुल हो उठते हैं। तो पावस की उमस से व्याकुल पक्षी कीड़े मकोड़ों को खोजने के लिए यहाँ चले आते हैं। इसी झील में हंसों को तैरते देखा है, हमने हंसों को तैरते हुए देखा है।
इसमें गीतात्मकता है, लयात्मकता है और संस्कृत निष्ठ भाषा का प्रयोग। आगे कवि कहता है, अब बसंत ऋतु का चित्र आपके सामने है। कवि क्या कहता है? ऋतु बसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था अनिल बह रहा, बालारुण की मृदु किरणें थीं, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे, एक दूसरे से विहरित हो, अलग अलग रहकर ही जिनको निशा काल के चिर अभिशापित बेवसुन चकवा चकई का बंद हुआ क्रंदन, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे सई वालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। यहाँ कवि ने बसंत ऋतु का सुप्रभात का वर्णन किया है। हम पहले शब्दार्थ देख लें। अनिल माने वायु, अनिल बह रहा, मंद मंद धीरे धीरे। बालारुण की मृदु किरणें थी, बालारुण, बाल अरुण मतलब उगता हुआ सूर्य, अरुण माने सूर्य, बाल माने उगता हुआ। मृदु किरणें, मीठी मीठी किरणें, सुहावनी किरणें, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे। स्वर्णाभ, स्वर्ण की आभा से युक्त। स्वर्णाभ क्यों थे? सूर्य के निकलने से उसमें सूर्य का किरणें जो पड़ रही थीं तो वे स्वर्णाभ, स्वर्ण की आभा, वो शिखर जो है स्वर्ण की आभा के समान दिखाई दे रहे थे। एक दूसरे से विहरित हो। अब विहरित, विहरित कहेंगे अलग अलग रहना। शैवाल घास की परत, क्रंदन रोना, प्रणय कला प्रणय लीला। बसंत ऋतु के कारण वातावरण मनोरम हो चला था। ऋतु बसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था, अनिल बह रहा, धीरे धीरे वायु का प्रवाह हो रहा था और यह सूर्योदय का समय था। वालारुण की मृदु किरणें थीं, प्रातःकालीन सूर्य की मृदु किरणें स्वर्णाभ शिखर पर अगल बगल पड़ रही थी। अगल बगल जो शिखर थे वे स्वर्णाभ दिखाई दे रहे थे। कहने का भाव यह है कि उगते हुए सूर्य की सुनहरी किरणें शिखरों पर अपनी स्वर्णिम आभा बिखेर रही थी। एक दूसरे से विहरित हो, एक दूसरे से बिछुड़ने और अलग अलग रहकर रात बिताने का जिसे अभिशाप मिला है।
आप जानते होंगे कि अभिशाप चकवा और चकवी को मिला हुआ है। निशा काल के चिर अभिशापित, बहुत समय से ये रात्रि काल में इन्हें शाप है कि एक दूसरे से नहीं मिल पाते। अब चूंकि सूर्योदय हो रहा है तो रात भर के बिछुड़े हुए चकवा और चकवी जो हैं, उनका जो दुखमय रुदन है वह बंद हो गया। क्रंदन बंद हुआ, क्रंदन, उनका क्रंदन बंद हो गया, उनका रोना बंद हो गया। और प्रातः काल के आगमन से उस सरोवर के किनारे हरी भरी घास देखकर ऐसा लगता है मानो हरी दरी किसी ने बिछा दी हो। शैवाल, जो शैवाल बिछे हुए हैं वो ऐसे लगते हैं कि ये हरी दरी किसी ने बिछा दिया है, हरे रंग की। ऐसे समय में चकवा चकवी को प्रेम क्रीड़ा करते हुए और बादल को घिरते हुए कवि ने देखा है। वही कवि कहता है कि बादल को घिरते देखा है। ऐसे समय में इस पद्यांश में बसंत के प्रातःकालीन स्वर्णिम आभा का दृश्यांकन बहुत मनोरम बन पड़ा है और प्रकृति का सजीव चित्रण है, लयात्मकता है, माधुर्य गुण है।